हेलो दोस्तों, आज बात करते हैं foam test की। आप जैसे कोई भी सामान बनाते हैं, डिश वॉश बनाते हैं, लिक्विड डिटर्जेंट बनाते हैं या और कोई भी चीज़ जिसमें झाग की ही सबसे ज़्यादा देखा जाता है, या सर्फ जैसे वॉशिंग पाउडर बनाते हैं, तो उसमें क्या होता है, लोग कहते हैं भाई जिसका झाग ज़्यादा उसका माल सबसे बढ़िया। अब वो झाग का पैमाना क्या है, आप झाग को टेस्ट कैसे करोगे, तो मैं उसके लिए आज आपको बताता हूँ कि आप झाग टेस्ट कैसे करोगे। आप इस एक छोटी सी बोतल ले लीजिए, उसमें मेज़र करके पानी डाल लीजिए कि 500 ml आपने उसमें पानी डाल लिया। अब आप उसमें एक एम एल, आधा एम एल या दो एम एल, जो भी आप ठीक समझे एक बार, लेकिन जो आप एक बार फिक्स करें वही हमेशा टेस्ट करिएगा। सपोज चलिए यहाँ पे एक एम एल आपने उसमें माल डाल दिया, अब आप उसे हिलाइए बोतल को, देखिए उसमें झाग कितना बन गया, उसे मेज़र कर लीजिए। एक मिनट बाद फिर मेज़र कर लीजिए, तो आपको क्या पता लगा कि आपका कितना झाग बना उस प्रोडक्ट में और कित एक मिनट बाद वो कितना हो गया, मतलब उसकी स्टेबिलिटी टाइम कितनी है foam की। इसी तरह से आप सारे सैंपल अपने टेस्ट कर लीजिए, दूसरे के भी माल के टेस्ट कर लीजिए, आपको पता लग जाएगा आपके माल में झाग कितने हैं, दूसरे के कितने हैं। आइए अब इसको प्रैक्टिकली देखते हैं। दोस्तों अब हम शुरू करते हैं foam test. ये टेस्ट करना कि हमारे माल में झाग कितना बनता है और कितने देर तक रहता है। तो उसके लिए जैसे आप देख रहे हो कि मैंने ये दो बोतल ले ली हैं, उसमें दोनों में समान मात्रा में पानी ले लिया है। आप चाहे तो इसे मेज़र करके लीजिएगा, 100 एम एल या 200 एम एल, जो भी आपको लेना है एक बार फिक्स कर लीजिएगा। अब इस बॉटल के अंदर हम मेजर कर कर ही जैसे इसमें अपना डिश वॉश या लिक्विड डिटर्जेंट डालेंगे। उसको मेज़र करने के लिए भी कोई नहीं, जैसे हमने ये सिरिंज यूज़ की थी Viscosity test में, हम इसी से एक एम एल अपना प्रोडक्ट लेंगे और वो इस एक बॉटल में डालेंगे। अब मेरे पास ये दो तरह के दो अलग-अलग सैंपल हैं, मैं इन दोनों की इसमें डालता हूँ एक एक एम एल। ये देखिए इसमें लगभग एक एम एल ही माल है, वो मैं इस बॉटल में डाल देता हूँ। और ये दूसरे सैंपल में से भी इसी तरह से एक एम एल में डाल देता हूँ। ये देखिए एक एम एल करीब माल लिया है इसमें और ये मैंने दूसरी बॉटल में डाल दिया। अब हम इनके ऊपर कैप लगाकर ये हमने दूसरी बॉटल पर भी ढक्कन लगा दिया। अब दोस्तों इधर ये ये वाला है और इस साइड ये ऑरेंज वाला है। अब हमें क्या करना है, जैसे ये बॉटल ली है अब इसको हमें गिनकर दस बार हिलाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। इसी तरह से इसको एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। अब दस के बाद हमें दस, पाँच, दस सेकंड वेट करना है, तो इसका वेट हो चुका है। अब हम इसका झाग मेजर कर लेंगे। तो ये जैसे देखिए लगभग ढाई इंच के करीब इसका foam है। इसको आप नोट कर लेंगे कॉपी में। और ये वाला जो सैंपल है इसका आप देखिए कि ये ढाई से भी का थोड़ा ज़्यादा है, ये लगभग तीन के करीब जाता है। तो इसी तरह से आप अलग-अलग सैंपल का टेस्ट कर लेंगे। अब हमें ये देखना है कि ये झाग कितनी देर तक टिकता है। तो अब हम इसको एक मिनट ऐसे ही रहने देंगे और एक मिनट बाद दोबारा से नापेंगे कि कितना ये रह गया। तो वीडियो लंबी ना हो जाए तो हम इसको एक मिनट के बाद दोबारा से नापेंगे। तो दोस्तों अब एक मिनट बाद हम इसे फिर से नापते हैं। तो देखिए ये जो ऑरेंज वाला था इसका आपने देखा, ये है अभी भी पौने तीन के आसपास ही इंच आ रहा है। और ये अब ये देखिए आप दो से भी नीचे चला गया है, लगभग दो है। तो इस तरह से आप ये नाप सकते हैं कि किसकी foam की स्टेबिलिटी कितनी है। अब इसका foam जल्दी घट गया है, इसका अभी तक नहीं घटा है। ये आपको कहाँ काम देगा, जब बर्तन धोते हैं तो उसमें झाग कितनी देर रहता है, ये उसके लिए काम आएगा। और आपने एक चीज़ और देखी होगी कि ये माल गाढ़ा था, इसकी Viscosity ज़्यादा थी, लेकिन झाग इसमें कम है। ये माल पतला था लेकिन झाग इसमें ज़्यादा है। तो ये जो लोग कहते हैं ना कि गाढ़ा माल बढ़िया होता है या झाग किसमें ज़्यादा बनते हैं, इसका कुछ नहीं है। आप ये सिर्फ testing करें बाज़ार के हिसाब से। तो आप इसी तरह से testing करते रहें। बाकी और testing देखने के लिए और मेरे वीडियोस को देखते रहें।
दोस्तों आपसे गुजारिश है कि जो मेरे इस चैनल को देख देख के अगर आपको बिल्कुल तो कहीं थोड़ा सा भी लाभ हो रहा है, आपको लगता है कि हाँ मेरी कोशिश सही है, तो कृपया चैनल को Subscribe कर लें, शेयर कर लें, लोगों को बता दें जो आपके जानने वाले भी हैं या आप किसी को बताना चाहते हैं तो मेरे शेयर के मेरा चैनल को थोड़ा सा प्रमोट कर दें। Thank you.